हालो फ्रेंग्स वेलकम यू आज बात करेंगे टाटा ग्रूप बहुत बड़ा नाम है लेकिन जब भी टाटा की बात आती ही तो आपको बड़े बड़े नाम याद आते होंगे जरह कमेंट के थुरू बताइए कौन-कौन से वह बड़े नाम है जो आपको याद आते है खास प्राइब में है वो कहेगा बाई टाटा मोटर जो स्टील वाले लोग है वो कहेंगे टाटा स्टील इसी तरीके से टाटा हर इंडस्ट्री में मौझूद की बनाय हुए है और टाटा का नाम जबर्दस लेकिन जब बात आती है रिटेल सेगमेंट में तो टाटा का कौन सा प्लेयर है जड़ा कमेंट के थूप बताईए और आगे पढ़ने से पहले हम आपको बताऊ कि अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी और स्टॉक की उसका नाम है ट्रेंट लिमिटेड और यह स्टॉक देखिए हमेशा यह ध्यान रखना है कि स्टॉक अगर भाग गया तो वह हमें बहुत कुछ सिखाता है ट्रेंट टाटा का वह रिटेल सेग्मेंट का प्लेयर है जो कि एपरल फुटवेर अक्सेसरी टॉइज फूड ग्रॉसरी इन सब के उसमें काम करता है चार सो स्टोर नियर लीज के हैं साथ जार करोड का हो चुका है मार्केट कापिटलाइशन अब इस स्टॉक को देखोगे इसके रिवेन्यू के ग्रोथ को देखोगे आप हो जाओगे फैन आप कहोगे क्या स्टॉक है जबरद इसके बाद देखिए रैली पर रैली आई गई और आज यह स्टॉक सत्रा सो के आसपास गया लेकिन अभी रिसेंट रैली में अगर मैं देखो जो हमारे पास रैली चली है अप्रेल में जून यह रैली चलिए ज़रा इस स्टॉक को देखिए और ध्यान से समझने के देखा वह आपको अपॉर्चुनिटी देगा एक दिन तक नहीं बलकि कई दिन दे लेकिन इस स्टॉक ने जो कंसॉलिडेशन दिखाया है बस यही कारण है यह स्टॉक आपके सामने आया है कंसॉलिडेशन हमारे लिए बहुत बहतरीन चीज है अब कंसॉलिडेशन कहां पे और अब ही आपको मैं दिखाऊंगा यह सिचुएशन यह टाइम अगर देखोगे तो फरवरी मार्च एपरिल तक के चलती है और मे में यह मूब कहीं जाके स्टार्ट होता है देख रहो इस बड़े रैली के बाद बड़े वॉल्यूम के बाद आप देख सकते हो कि यह पू सबसेंट के राउंड किये रैली लेकिन समझने की बात यह है अब इस कंसलिडेशन को देखे यहां पे कहां पे चकर लिए वीकली पे 20 एमे के पास तो जैसा हम बार बार आपको कहते हैं कि जब हम बड़े टाइम फ्रेम की बात करते हैं तो जब हम डेली पर आते हैं तो 800-1300 की रेंज में देख रहे हो बिल्कुल लो वॉल्यूम का यह कंसलिडेशन आप देख सकते हो क्लियरली और उसके बाद यह बहतरी रिजेक्शन कैंडल बड़े वॉल्यूम की बहुत इंपॉर्टेंट और यह कंसलिडेशन हमें क्या अपॉर्चुनिटी देता है और हमारे इंटरी इंटरी न लेकिन वह आपको बहुत को सिख हाके जाता है तो यह कंसलिडेशन हमारे लिए जो 200 SMA daily के आसपास आते हैं, बहुत बढ़िया बहतरीन consolidation हो जाते हैं, अगर आप इनको देखो, इनकी RSI को देखो, इनकी MACD को देखो, आपको गया रहे तो momentum वाली जोन है, और यह opportunity क्यों हो, क्याकि यहां पे हमारे पास low risk, अगर deep risk की भी बात करें, तो यह आपके पास 1150 का entry 1350 के आसपास, और immediate यहां पे improvised risk की बात करें, अगर आप इस consolidation zone में entry ले रहे हो, तो आपके पास जो improvised risk के area है, वो यह बैठेगा, देखिए, stop loss, और improvised DA है, और लेड जाते हो, तो फिर उसके बाद यह level, तो आपके पास क्या बनती है, low risk की opportunity, तो मान के चलते हैं, कि आप सा easy calculation हो जाएगी हमारे लिए, और आपका stop loss था 1300 के पास, ठीक है, और आपने का बैम मेरा जो target है, वो at least 1 to 3, 1 to 2 तो हो गई होगा, तो 200-300 point का उपर खा, तो आपका सीधे 1400 से 1600, 1600 या फिर 1700, देख रहे हो, easily achieved, तो यह छोटी-छोटी चीजा जरूर है, लेकिन बहुत important चीज होँगा, देखिए, यह कुछ learning members की comments है, जो 2 महीने पहले, 3 महीने पहले trend के daily chart को analyze कर रहे थे, नारु सिंग देख लीजे, रिशी जी जी जेख लीजे, आजया शोनी जी देख लीजे, trend in daily timeframe, तो मैं आपको कहूँगा कि आप किसी भी stock को अगर analyze करते हो, सबसे पहले अपने आप पे विश्वास करना है, अपनी analysis पे विश्वास करना है, price action, और विश्वास वो confidence तभी आता है, जब आप practice करते हो, प्रैक्टिस के साथ, जैसे अगर आप पिछले 3 महीना के data को देखोगे, analyze करोगे, और अगर आप उस ताइम पे practice भी कर रहे हो, आपने खुदी मिलेगा, वो practice आपके लिए confidence लेके आती है, इसलिए आपको कहा जाता है कि regular basis पे practice करनी है, अभी एक comment आते है कि practice कैसे करनी है, तो बहुत ही साधरान सा, simple सा है, जो डेली 50 stocks सबसे ज़्यादा भागे हैं, उसमें small cap के हटा लीजे, आप mid cap ले लीजे, large cap ले लीजे, 50 stock daily उठ के देख लीजे, जो सबसे ज़्यादा भागे हैं उस दिन के, उस stock को देखे, कि करके उनके चार चार्ट को देखना है, monthly, weekly, daily और hourly, और उसी की तरीके से जब आपके पास weekend आ जाता है, तो उस week में जो सबसे ज़्यादा 50 stock भागे हैं, तो उनको देख लीजे, उनके अलग- पूरी है, cycles के उपर इतनी सारी वीडियो जो हम रगदर बेसिस पर create करते हैं, प्राइस सेक्षन की सीरीज में आपके सामने है, क्या cycle है, cycle के starting देखते हैं, किस तरीके से correction जो हमारा resolve होरा, जैसे मान लीजिए, monthly time frame पे impulse बनी, ये correction आई, और daily पे हम देखते हैं, daily पे cycle बदल loss भी बना हुआ है, अब मैं अगर इस पर entry करता हूँ तो ये एक बढ़िया rally 20-30% की ये देगा ही देगा, समझे इस पाट को अगर नहीं देगा, तो मेरा stop loss मेरे लिए ready है, यहाँ पर, मेरे पास इतने loss के साथ, इतने profit तक जाने की, यहाँ पर छूट है, तो ये छोटी छ अची चीज़े बड़े time frame वाई जाते हो, तो daily की cycle पर समझे, और उससे थोड़ा सा और आपको opportunity देखनी है, तो फिर क्या होता, rally आते है, तो फिर जो अगली correction आएगी ना, वो stock को लेके आती है, at least hourly की cycle खराब करती है, hourly की 200 SME की cycle को बिगारती है, और जब cycle को बिगारती ह तो जब दुबारा cycle start होती है, तो तब opportunity होती है, अगर आप देखोगे, तो daily की cycle में भी opportunity आती रहती है, पिछली daily की cycle की opportunity है, जुलाई 2022 में आई थी, उसके बाद अभी आई है, देख सकते हो, फिर लब साल में एक दो daily की cycle की opportunity पर stock आती है, और stock हमारे पास market में बहुत सारे है, तहीं न कहीं cycle start हो रही होती है, तो वो just depend कि आप analyze कर रहे हो, चीजों को समझ रहे हो, और cycle की starting के, मैं low risk की opportunities को grab करने की कोशिश कर रहे है, low risk, momentum, जहीं तो है, और probability, wind up करता हूँ वीडियो को और share कीजिए, like कीजिए, देखे like, जरूर क्या कीजिए, अगर आप देखते रहे हैं स्टॉक जहां पर हो रही है, cycle start and thank you, thank you for watching the video.